हेलो एवरीवन, KoylanchalRasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएँगे aloo paneer की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक बार मेरे तरीके से aloo paneer ki sabji बना के देखिएगा, मुझे यकीन है आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। aloo paneer ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन गरम करने के लिए चढ़ा दिए, उसमें दो चम्मच सरसों तेल डाल दिए हैं। तेल गरम हो गई है। तीन गो तेजपत्ता हम डाल दिए हैं और दो गो मीडियम साइज़ का लंबे साइज़ में काट के प्याज डाल दिए हैं। प्याज को कलर चेंज होने तक भून लिए हैं। इसका फ्लेम ऑफ कर दिए हैं। प्याज को ठंडा कर लिए हैं। मिक्सर जार ले लिए हैं। भुना हुआ प्याज और तेजपत्ता है उसमें डाल दिए हैं। साथ में डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, टुकड़ा में हम काट लिए हैं और एक पुट लहसुन छील के इसमें हम डाल दिए हैं। दो चम्मच पानी डाल करके इसे हम स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं पेस्ट बना के तैयार कर लिए हैं। इसे साइड में रखेंगे। अब यहाँ पे 400 ग्राम हम पनीर ले लिए हैं। पनीर को इस तरह हम बीच से एक आधा इंच के टुकड़ा में काट लिए हैं और इसको आधा इंच के टुकड़ा में क्यूब्स काट के तैयार कर लिए। आप अपने हिसाब से मनपसंद काट सकते हैं। फिर से हम गैस ऑन करके पैन चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए। पैन गर्म हो गई है तो उसमें हम दो चम्मच तेल डाल दिए हैं और पनीर काट के रखे थे उसे हम डाल करके पनीर को अलटते पलटते हुए हम रोस्ट कर लेंगे। देख सकते हैं दोनों साइड से पनीर रोस्ट हो गई है, तब इसे हम निकाल लेंगे। तो इसी तरह करके सारा पनीर रोस्ट करके हम निकाल लिए हैं। बचा हुआ तेल में उबला हुआ आलू हम 400 ग्राम ले लिए हैं और इसे छील करके दो भाग में काट लिए हैं। हमारे पास छोटा आलू था। आलू को पैन में हम डाल दिए हैं और इसे अलटते पलटते दो मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। आलू रोस्ट करते हुए दो मिनट हो गई, आप देख सकते हैं हल्का सा कलर आ गया है आलू के ऊपर। तब हम आलू को निकाल लेंगे। आलू को निकाल करके हम साइड में रखते हैं और सेम पैन में वन फोर्थ कप हम तेल डाल दिए हैं। हम सरसों तेल में बना रहे हैं। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। तेल गरम हो गई है तो खड़ा मसाला हम डालेंगे। तो एक इंच दालचीनी का टुकड़ा है, दो गो छोटा इलायची है और दो गो लौंग है। हाथ में डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, सूखा वाला लाल मिर्चा है उसे दो टुकड़ा करके हम डाल दिए हैं। जीरा चटकने लगी है तो एगो बड़ा साइज का प्याज बारीकी चॉप करके हम डाल दिए हैं और प्याज को कलर चेंज होने तक हम भून लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो टू मीडियम रखेंगे। तो प्याज का कलर चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं हल्का गुलाबी कलर का आ गया है। तो इसी स्टेज पर हम डाल देंगे दो ठो मीडियम साइज का टमाटर बारीकी चॉप किया हुआ। आप चाहे तो टमाटर को प्यूरी बना के भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच नमक। टमाटर को सॉफ्ट होने तक अच्छी तरह से मिक्स करके हम भुनेंगे। तो टमाटर पकते हुए तीन मिनट हो गई है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है। तो अब इसमें हम डाल देंगे अदरक, लहसुन और प्याज तेजपत्ता का जो पेस्ट बना के रखे थे उसे।
और साथ में जार में दो चम्मच पानी डाल करके भी डाल देंगे। मसाला को अच्छी तरह मिक्स करते हुए एक मिनट हम पका लेंगे। तो एक मिनट हो गई है मसाला को पकते हुए, गैस का फ्लेम लो कर देंगे। यहाँ पे सूखा मसाला ऐड करेंगे। तो एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच सूखा वाला लाल मिर्चा पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और मसाला को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए मसाला को जितना अच्छा भुनाई कीजिएगा उतनी टेस्टी बनेगी सब्ज़ी। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर दिए हैं।
और
मसाला को हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे तो मसाला भूनते हुए पाँच मिनट हो गई है। अब देख सकते हैं मसाला का कलर भी चेंज हो गया है। अब इसी स्टेज पर हम डाल देंगे एक चम्मच कस्तूरी मेथी हाथ पर क्रश करते हुए। कस्तूरी मेथी डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगी सब्ज़ी में। अच्छी तरह से मिक्स करते हुए एक मिनट और हम भून लेंगे। और एक मिनट मसाला को भून लिए हैं। मसाला में खुशबू आने लगा है और तेल भी रिलीज़ हो गया है, आप देख सकते हैं। तो इसी स्टेज पर हम डाल देंगे रोस्ट किया हुआ आलू। आलू को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसमें डालेंगे अब पानी। तो यहाँ पे हम दो कप पानी डालेंगे। आप अपने ग्रेवी खाने के हिसाब से पानी कम बेसी कर सकते हैं। और अच्छी तरह से आलू को हम मिक्स कर देंगे। और ध्यान दीजिएगा फ्रेंड, हम पहले भी नमक डाले हैं तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच और नमक हम डाल दिए हैं। और नमक को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए अब इसमें हम डाल देंगे पनीर। जब भी बनाइएगा तो थोड़ा सा बड़ा कढ़ाई लीजिएगा, हमारी कढ़ाई छोटी पड़ गई है। पनीर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और साथ में डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला को अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे और सब्जी को ढक करके पाँच मिनट लो फ्लेम पे हम पका लेंगे। तो सब्जी पकते हुए पाँच मिनट हो गई है, पेन का कवर हटाए हैं तो आप देख सकते हैं सब्जी बनके तैयार हो गई है। इसी स्टेज पर हम डालेंगे ढेर सारा धनिया पत्ता और गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और सब्जी को ढक करके पाँच मिनट छोड़ देंगे ताकि धनिया पत्ता का फ्लेवर अच्छी तरह से आ जाए। तो पाँच मिनट हो गई है, पेन का कवर हटा दिए हैं। देखिए आलू पनीर की सब्जी बन के तैयार है। ले चलते हैं सर्व करने के लिए। तो आप इस सब्जी को पूरी पराठा चावल के साथ खा सकते हैं। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो एक बार मेरे तरीके से आलू पनीर की सब्जी बना के खाएं। बहुत ही टेस्टी बनती है, आपको और आपको बच्चों और फैमिली को बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर करना नहीं भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा फ्रेंड।